हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GS CAPSULE में। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, अगर चैनल पर नए हैं तो रेगुलर अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट इशू को लेकर है। आप सभी को पता है 8 अप्रैल को हमारी सुनवाई हो नहीं पाई थी supreme court में और उसको 29 अप्रैल को शिफ्ट कर दिया गया था। और 29 अप्रैल की सुनवाई को लेकर बहुत ऊहापोह की स्थिति है, क्योंकि उसके बाद सबसे बड़ी समस्या यह है कि समर वैकेशन आपके supreme court में शुरू हो जाएंगी, तो सुनवाई की तारीख मिलने की जो संभावना है वो काफ़ी लेट की है। इससे संबंधित कई सारे अभ्यर्थी लगातार आयोग भी जा रहे हैं और अलग-अलग तरीके से, जिसमें एक इम्पॉर्टेंट जो मोड है वो है कि जितने भी इससे संबंधित एजेंसियां हैं, जिसमें मुख्य सचिव हैं, यूपी ट्रिपल एस सी कमीशन है, राजस्व परिषद है, इनको एक ज्ञापन लेटर्स के थ्रू, रजिस्ट्री के थ्रू लोग भेज रहे हैं, जिसमें सभी अभ्यर्थी आगे बढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। लेकिन अभी उस तरीके का सपोर्ट इसमें नहीं मिल रहा जैसा होना चाहिए था। तो उसी से संबंधित मैंने एक वीडियो ये बनाया है। तो जितने भी देखिए कैंडिडेट्स हैं, 7,897 अभ्यर्थी हैं, अगर आप सक्षम हैं या क्योंकि देखिए हार्डली मुझे लग रहा है एक सौ पचास रुपये से भी कम का इसमें खर्चा है और लगभग पोस्ट ऑफिस भी सबके घर के आसपास ही होते हैं। तो आप लोग अगर अपने एंड से कोशिश करेंगे तो प्लीज़ इस पहल में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लीजिए सब लोग, क्योंकि अगर एक साथ मिलकर इसमें काम नहीं करेंगे तो कोई भी चीज़ सफल होना बहुत मुश्किल है। स्पेशली जो अभी 2 से 3 दिन पहले कैंडिडेट्स सचिव जी से मिलकर आए हैं, तो सचिव जी की बात वही है कि हम लोग सचिव सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया जो है तुषार मेहता सर, उन्हीं को लेकर या वही हमारी पैरवी करेंगे। अब थोड़ा सा इशू ये भी है, अरविंद केजरीवाल वाला जो केस है वो 29 तारीख वाले हफ्ते में ही लगा है। मैं ये नहीं कह रहा अभी 29 तारीख उसकी डेट लगेगी, वो आपका 24 या 25 तारीख में क्लियर हो पाएगा, लेकिन अगर बड़ा केस है तो हो सकता है वो हफ्ते के पहले दिन यानी 29 तारीख को ही लग जाए। और उसमें जो रिस्पोंडेंट है एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, उसकी तरफ से वकील भी आपके तुषार मेहता सर ही हैं और एसजी और एएसजी दोनों उसमें पार्टी हैं। तो अब आप देख लीजिएगा, हो सकता है वहाँ पर अब हमारी जिस तरीके से किस्मत चल रही है, अगर उस समय केस हुआ या उस समय वो वहाँ पर मौजूद नहीं हुए तो क्या होगा ये कह नहीं सकते। भले ही अमानतुल्लाह सर ने बोला था कि हम फाइनलिटी या फाइनल जजमेंट उसी दिन दे देंगे, लेकिन संभावनाएं कोर्ट में बहुत सारी होती हैं, तो अभी से ये कह देना कि हाँ 100% सुनवाई हो जाएगी, वो बिल्कुल मुझे नहीं लगता ठीक होगा। तो हमें थोड़ा सा दोनों तरफ का या प्लान बी भी हमें लेकर चलना होगा, जिसमें थोड़ा सा एक ही अच्छा स्टेप है। तो अगर आप लोग इस पहल में हिस्सा लेंगे तो मुझे लगता है काफ़ी अच्छा रहेगा सभी के लिए और सभी के ये हित में होगा, क्योंकि 7,897 एक बड़ा नंबर है। कम से कम मैं कह रहा हूँ 50% लोग, 3 4 5 हज़ार लोग भी अगर इसको भेजेंगे तो काफ़ी बड़ी बात वो होगी। 100-150 रुपये मुझे नहीं लगता कोई बहुत बड़ा एक अमाउंट है आज के समय के हिसाब से, क्योंकि अगर आप जॉब में होते तो आप समझ लीजिए कितना फाइनेंशियल लॉस अभी तक आपका हो चुका है। अगर 23 फरवरी या 24 फरवरी से भी आपकी ज्वाइनिंग मानी जाए तो आप देख लीजिए आप 2 महीने ऑलमोस्ट आपके निकल चुके हैं। तो मैं तो यही कहूँगा आप सभी से सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकता हूँ, प्लीज़ आप अपने एंड से जिन्होंने अभी तक नहीं किया है और जिन्होंने कर दिया सबसे पहले तो उनको मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। जिन्होंने नहीं किया है, जिसमें थोड़ा सा ये भी बोला जा रहा है कि महिलाएं भी अभी थोड़ी सी कम है संख्या, तो फीमेल कैंडिडेट जो है वो भी प्लीज़ अपने एंड से अगर आप कर सकते हैं तो मैं तो यही कहूँगा प्लीज़ इस लेटर को आप अलग-अलग विभागों को पोस्ट कर दीजिए। एड्रेस वगैरह सारा मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया है, वहाँ से आप इसको देख सकते हैं। एक ये मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश सरकार जी को है।
एक चेयरमैन राजस्व परिषद को है, चेयरमैन है सचिव सेक्रेटरी। इसके अलावा मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश, इनको एक ये लेटर संबोधित है और एक है आपका सेवा में चेयरमैन सचिव यूपी ट्रिपल एस सी। क्योंकि वो लोग जो मिलकर आए थे तो सचिव जी ने वही बात बोली है, सब सारा जो थोड़ा सा इशू है कि हम सॉलिसिटर जनरल को लेकर ही आगे बढ़ेंगे, क्योंकि शमशाद सर वगैरह भी हैं, हरीश पांडे सर हैं स्टेट की तरफ से। अब बाकी वहाँ पर जो होगा वो तो हम कुछ अभी कह नहीं सकते, लेकिन मैं ये कहूँगा जितना अपने एंड से हम लोग कर सकते हैं वो हमें करना चाहिए और ये उसमें से एक पहल है। तो मैं फिर से आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूँगा, जिन्होंने अभी तक लेटर पोस्ट नहीं किए हैं वो प्लीज़ लेटर वगैरह पोस्ट कर दें और कहीं ना कहीं इस मुहिम का समर्थन करें। बाकी आप लोगों का कोई कमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं उनका जवाब देने की कोशिश करूंगा। मेरी तरफ से जिन्होंने कर दिया उनको फिर से एक बार बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.